Hey guys, welcome back to the another video. आज की इस वीडियो में हम न्यू ईयर की ऑसम कॉन्सेप्ट वाली photo editing करेंगे। तो उसके लिए हमें सबसे पहले इस बैकग्राउंड को डाउनलोड कर लेना है। तो इसकी लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ पर से आप डाउनलोड कर लीजिएगा। और इसके बाद इस बैकग्राउंड को हमें पिक्सार्ट ऐप में ओपन करना है। तो पिक्सार्ट ऐप में हम ओपन कर लेंगे और यहाँ पे उसके बाद हमें नीचे जाना है। तो यहाँ पे ऐड फोटो का जो ऑप्शन है उस पर हमें क्लिक करना है और अपनी फ़ोटो को ऐड कर लेनी है। तो हमें अपनी फ़ोटो को कटआउट करके यहाँ पर लगानी है। तो हमें कुछ इस तरह की फ़ोटो अपनी पोज, इस तरह की पोज में हमें अपनी फ़ोटो को क्लिक करवानी है। तो इस तरह हम अपनी फ़ोटो को ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने पहले से वीडियो फ़ोटो को कटआउट करके रखी है। तो अगर आपको कटआउट करना नहीं आता है तो आपको वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ पर सब सीख सकते हैं। उसके बाद हम एडजस्ट पे जाएंगे, यहाँ पे थोड़ा सा एडजस्टमेंट कर लेंगे, शेडोज़ को बढ़ा देंगे यहाँ पे और हाईलाइट्स को यहाँ पे डाउन करेंगे। और उसके बाद ब्राइटनेस को थोड़ा बढ़ाना है क्योंकि हमारी जो फोटो है वो काफ़ी डार्क है। तो उसके बाद ब्राइटनेस को हम बढ़ा देंगे। तो यहाँ पे ब्राइटनेस को हमने बढ़ा दिया और उसके बाद सैचुरेशन को भी थोड़ा सा बढ़ा देंगे क्योंकि यहाँ पे हमारी फ़ोटो जो है वो अनसैचुरेटेड थी। तो यहाँ पे सैचुरेशन बढ़ा दिया मैंने। और उसके बाद हमें टिक पे क्लिक कर देना, जो हमारी फ़ोटो है वो ऐड हो चुकी है। उसके बाद हमें कुछ PNGs add करनी है। तो उसके लिए हम सबसे पहले ऐड फोटो पे जाएंगे और यहाँ पे एक PNG है जिसको हमें दो बार क्लिक करना है। तो यहाँ पे दो बार ऐड हो जाएगी। तो यहाँ पे 20 लिखा हुआ है PNG में, तो हमें उसे ऐड कर लेनी है। और हमें इस तरह अपनी PNG को रखनी है कि जो हमारी हैंड है वो हमारे हैंड पे ज़ीरो रखा हुआ है। तो इस तरह हमें अपनी PNG को ऐड करनी है। तो हम इसे इसके ऑपेसिटी को कम कर देंगे और हमारे हैंड पे हम रख लेंगे ज़ीरो को। और उसके बाद यहाँ पे हमें इरेज वाले आइकन पे क्लिक करना है और जो हमारी उंगलियाँ हैं उसे हमें बाहर लानी है। तो उंगलियाँ को हम यहाँ पे, उंगलियों की तरफ हम यहाँ पे इरेज कर देंगे। तो यहाँ पे साइज़ को कम करके और यहाँ पे हम इरेज कर देंगे। तो इसी तरह हमें इरेज कर लेना है। तो आपको भी पिक अपनी इसी तरह की पोज में क्लिक करवानी है ताकि जो है आपकी हाथ में ये बॉल, ज़ीरो वाली बॉल जो है वो ऐड हो सके। उसके बाद ऑपेसिटी को हम फुल कर देंगे और यहाँ पे नीचे जो 20 है उसको हमें इस तरह ऐड करनी है कि ये हमारी हाथ से गिर रहा है। तो इसी तरह यहाँ पे ऐड कर लेंगे। और उसके बाद हमें और एक PNG add करनी है। तो ऐड फोटो पे जाएंगे और यहाँ पे happy new year लिखा हुआ है इस PNG में। तो इसकी भी लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सभी PNGs की लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ पर से डाउनलोड कर लीजिएगा। और यहाँ पे ऐड कर लिया हमने। उसके बाद टिक पे क्लिक करना है तो हमारी फ़ोटो जो ऐड हो चुकी है। उसके बाद ड्रॉ टूल पे जाके हम अपनी पिक को सेव कर लेंगे। तो हमें नीचे स्लाइड करना है, यहाँ पे ड्रॉ टूल पे जाना है और यहाँ पे ओवरले का जो ऑप्शन है ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे 3 डॉट्स पे क्लिक करके हमें मर्ज कर लेना है। और उसके बाद यहाँ पे बाईं तरफ जो 3 डॉट्स है उस पर क्लिक करके हमें सेव इमेज पे क्लिक करना है। तो हमारी जो फोटो है वो सेव हो चुकी है। अब उसके बाद हमें अपनी पिक को लाइटरूम ऐप में ओपन करनी है क्योंकि हमें यहाँ पे कुछ एडजस्टमेंट करनी है। तो यहाँ पे हमें लाइटरूम ऐप में सेंड कर लेना है। तो हमारी जो फोटो है वो लाइटरूम ऐप पे इंपोर्ट हो चुकी है। उस पर क्लिक करेंगे हम तो हमारी फ़ोटो जो है लाइटरूम ऐप खोलने पर यहाँ पे इंपोर्ट हो चुकी है। अब उसे हम ओपन कर लेंगे। और उसके बाद यहाँ पे हमें कलर एडजस्टमेंट करनी है। तो सबसे पहले हम कलर एडजस्टमेंट वाले ऑप्शन पे जाएंगे और उसके बाद यहाँ पे वाइब्रेंस को हमें 60 कर लेना है।
ताकि जो है हमारी पिक में वो सैचुरेशन आ सके। उसके बाद मिक्स पे क्लिक करना है और ऑरेंज पे जा करके हमें ल्यूमिनेंस को बढ़ाना है और उसके बाद रेड पे क्लिक करना है और सैचुरेशन को बढ़ाना है। तो उसके बाद हमें यहाँ पे येलो पे क्लिक करना है और येलो पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ह्यू को थोड़ा सा कम कर लेना है और सैचुरेशन को रहने देना उतना ही, और थोड़ा सा वाइब्रेंस यहाँ पे ल्यूमिनेंस को बढ़ाएंगे, तो ल्यूमिनेंस को थोड़ा सा बढ़ा लेंगे। और उसके बाद यहाँ पे ब्लू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, ब्लू कलर पे, और यहाँ पे ब्लू कलर की जो ल्यूमिनेंस है उसे भी बढ़ानी है, तो बढ़ा लेंगे। तो यहाँ पे हमारी जो कलर एडजस्टमेंट है वो हो चुकी है। उसके बाद डन पे क्लिक कर देंगे और उसके बाद हम यहाँ पे नीचे जाना है हमें, ऊपर उसके ऊपर लाइट एडजस्टमेंट पे क्लिक करना है और यहाँ पे ब्लैक्स पे जाना है। तो ब्लैक्स पे हम कम कर देंगे और शेडोज़ को इंक्रीज़ कर देंगे और वाइट्स को भी डाउन कर देंगे, हाईलाइट्स को भी डाउन कर देंगे। तो लाइट एडजस्टमेंट भी हो चुकी है। अब उसके बाद उसके नीचे बॉक्स वाले आइकन पे क्लिक करना है और क्लैरिटी को 10 रख देनी है और यहाँ पे विग्नेट है उसे हम कम कर देंगे, तो -16 के आसपास रख देना है। और उसके नीचे यहाँ पे ट्रायंगल वाला आइकन है तो उस पर क्लिक करेंगे हम और यहाँ पे नॉइस रिडक्शन को थोड़ा सा बढ़ाना है और शार्पनिंग को भी थोड़ा सा बढ़ा लेना है ताकि जो हमारी फ़ोटो है वो थोड़ा सा क्लीन हो सके। तो इसके लिए यहाँ पे हम एडजस्टमेंट हो चुकी है। तो हमारी पिक बिल्कुल परफेक्ट बन चुकी है, हमारी हैप्पी न्यू ईयर वाली कॉन्सेप्ट बिल्कुल परफेक्ट एडिटिंग हो चुकी है। अब लास्ट ऑप्शन है, हमें 3 डॉट्स पे क्लिक करके अपनी पिक को सेव कर लेना है। तो इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए दोस्तों हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें और अगर आपको किसी भी तरह की इन्फॉर्मेशन चाहिए तो हमें इंस्टा पे मैसेज कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलता है अगला वीडियो में, तब तक के लिए बाय।